Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसे मिस्टेक्स के बारे में आपको ड्यूरिंग कोर्स नहीं करना चाहिए। ये मिस्टेक्स अक्सर बच्चे करते हैं, तो इसकी वजह से मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बना देते ताकि आप लोग को थोड़ा सा आइडिया आ जाए कि कौन से मिस्टेक्स आप लोग को इग्नोर करना चाहिए ड्यूरिंग कोर्स। और आगे मैं एक आपको ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा वीडियो में कि जिस प्लेटफॉर्म से आप अपने स्किल्स अपग्रेड कर सकते हो या फिर अपस्किल कर सकते हो। आ, बहुत ही बेहतर प्लेटफॉर्म है। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं ज़्यादा देर ना करते हुए। तो सबसे पहले मिस्टेक की तरफ चलते कि डोंट कंपेयर योरसेल्फ। आपको किसी के साथ कंपेरिजन नहीं करना है। आप लोग कोर्स कोर्स में किसी के साथ कंपेरिजन करने के लिए नहीं गए हो, तो इसके लिए आप ट्राई करो कि खुद के स्किल पे फोकस करो और खुद पे फोकस करो। ओके, ऐसा नहीं कि कोई IT का बंदा है या फिर सीएस का बंदा है तो उसको देख के ऐसे लग रहा है यार इसने तो मत, इसको तो अच्छा आता है। ऑब्वियसली आएगा, थोड़ा सा अच्छा आएगा, क्योंकि आप अभी अभी IT में गए हो, मतलब अभी अभी कोर्स ज्वाइन किए हो, वो तो मतलब चार साल से पहले से IT आप पढ़ रहा है, तो इसीलिए उसके साथ कंपैरिजन आपका नहीं है, क्योंकि उसने ऑलरेडी चार साल पढ़ चुका है वो सी एस I T. तो गाइज़ इसीलिए कंपेयर करना छोड़ दो, अपने आप पे फोकस करो। जैसे एक मंथ दो मंथ हो जाएगा आपको खुद से कॉन्फिडेंस आने लगेगा। जैसे आप लोग स्किल्स मतलब सीखने लगोगे तो एक कॉन्फिडेंस अपने आप तुम तुम्हें भी आ जाएगा। तो इसकी वजह से कंपेयर करना छोड़ दो किसी और के साथ। आप आए हो आपके लिए, आपके स्किल्स डेवलप करने के लिए, आपको आपके लिए जॉब चाहिए, तो इसीलिए ट्राई करो कि अपने आप पे फोकस करो। ओके, तो ये मिस्टेक्स आपको अवॉइड करना चाहिए during course. Second mistake guys, second mistake है revise what is taught on the same day. Guys जो भी सिखाया जाएगा आज के दिन, आप लोग को आज के दिन ही उसको कवर करना है, एक बार रिवीजन उसको देना ही है। क्योंकि क्या हो जाता है अगर आप लोग रिवीजन नहीं दोगे तो वो पीछे चला जाता है कि अग, अगले क्लास में आपको नहीं समझेगा कुछ। अगर नहीं समझा आपको पहले क्लास में तो फिर अगले क्लास में भी नहीं समझेगा, क्योंकि अनलेस तुमने उसको रिवीजन नहीं दिया है। तो ट्राई करो कि जो भी सिखाया जाएगा उसी दिन उसको थोड़ा सा कवर अप कर लो, ताकि क्या होता है आपको एंड एंड में टाइम नहीं मिलता है। एंड एंड में क्या होता है कि आपको प्रोजेक्ट भी करना है, आपको सीसीए का प्रिपरेशन भी करना है, आपको प्लेसमेंट का प्रिपरेशन करना है, तो सब चीज़ें एक साथ आ जाती है। तो इससे बेटर है कि आप लोग पहले से अगर रिवाइज़ करते रहोगे उसमें से दो तीन पॉइंट सब कवर हो जाएंगे। लाइक प्लेसमेंट का प्रिपरेशन आपका हो रहा है साइमल्टेनियसली और आपके कंसेप्ट भी क्लियर हो रही है जो कि आपको सीसी में भी काम आएगा। तो इसीलिए ट्राई करो जो भी सिखाया जाएगा उसी दिन आपको उसको रिवीजन देना है एक बार। हो सकता है आप लोग बोलोगे कि नहीं यार मतलब सुबह से लेकर शाम तक क्लास चलती है तो मैं कैसे करूँ प्रिपेयर, मतलब जो भी मतलब one hour two hour revise करना है तो वो कैसे कहाँ से करूँ। तो आपको ये extra one hour two hour आपको निकालना ही पड़ेगा, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आप लोग आए हो यहाँ पर जॉब को ग्रैब करने के लिए, तो अपॉर्चुनिटी आपको नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आगे बढ़ना है तो आप लोग को वो एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे खुद से। तो जैसे अगर आप, आपका अगर सोना अगर सात घंटे आठ घंटे तो उसको थोड़ा सा कम कर दो, वो one hour one and half hour आप यहाँ डेडिकेटेड कर सकते हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि रिवाइज़ करना है आपको, जो भी सिखाया जाएगा उसी दिन रात को आपको रिवीजन करना है। तो ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा, ओके। तो गाइस आगे बढ़ते हैं और थर्ड मिस्टेक्स के बारे में जानते हैं कि कीप आस्किंग डाउट्स। आपके टीचर्स से डाउट पूछते रहिएगा, क्योंकि क्या होता है आप लोगों ने इतना पे किया है तो ऐसा नहीं है कि सबके सामने डाउट पूछने के लिए आप मतलब आपको मतलब हेजिटेशन लग रही है यार नहीं पूछना चाहिए, बहुत बेसिक डाउट है। गाइस आप लोगों ने पे किया है, डोंट वरी। आप लोग टीचर्स बहुत सपोर्टिव होते हैं, बहुत अच्छे से समझाते हैं। अगर कोई न, कुछ नहीं समझ रहा है यू कैन आस्क देम. लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आपने लास्ट लास्ट क्लास नहीं किया है और इस क्लास में आके लास्ट क्लास का कुछ पूछ रहे हो, हो सकता है वहाँ पर टीचर थोड़ा सा आप पे भड़क जाए। तो इसीलिए ट्राई करो कि उसी दिन जो सिखाया जा रहा है नया, तो उसमें अगर कुछ डाउट है, नहीं समझ रहा है तुमको, तो कीप आस्किंग हिम कि मतलब नहीं समझ रहा है सर। अगर एक बार नहीं समझता दो बार पूछ लीजिए, तो उसमें कुछ नहीं जाने वाला है आपका, क्योंकि आप लोगों ने पे किया है सीखने के लिए। तो इट डजेंट मैटर कि कौन सुन रहा है नहीं सुन रहा है, तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है, आस्क, ओके। तो ये मतलब पूछते रहिएगा टीचर से जो भी डाउट्स है आपके। अब जानते हैं फोर्थ मिस्टेक्स के बारे में, वो है attend lab sessions. Guys lab sessions करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चे क्या करते हैं अक्सर थ्योरी कर लेते, कभी-कभी प्रैक्टिकल में उनको हो जाता है कि यार नहीं लैब सेशन तो मतलब चलते रहता है, टाइम पास है, कर लेंगे या फिर बैठेंगे कुछ। तो गाइज ये मत कीजिएगा, ये क्योंकि क्या होता है कि आप लोगों ने थ्योरी सीख लिया है तो उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है ये आपको लैब सेशन में पता चलता है कि लिखना कैसे है कोडिंग या फिर सॉफ्टवेयर जैसे इंस्टॉल कर किए जाते हैं स्टार्टिंग में, तो ये सब चीज़ें आप लोग को पता होना इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए लैब सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। बहुत सारे बच्चे ड्यूरिंग कोर्स इग्नोर करते हैं लैब सेशन को, तो आप लोग ये गलती मत कीजिएगा, क्योंकि क्या होता है जब प्लेसमेंट का टाइम आता है तो कोडिंग राउंड इंपॉर्टेंट है। आपको अगर फोड़ना है दस लाख बारह लाख उन्नीस लाख का फोड़ना है तो आप लोगों को वो जो कोडिंग का एक्स्ट्रा नॉलेज है वही काम आएगा, क्योंकि कोडिंग राउंड थोड़ा सा हो सकता है जो अच्छी कंपनी उसका टफ हो जाए, तो आप लोग अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो मुश्किल हो जाएगा। इसके लिए लैब सेशन कंपलसरी अटेंड कीजिएगा। जैसे थ्योरी सीखेंगे उसके बाद लैब में कैसे उसे इम्प्लीमेंट करना है वो सिखाया जाता है, तो प्लीज़ लैब में मतलब अटेंटिव रहेगा और मतलब करना है बोल के मत कीजिएगा, क्योंकि क्या है सीडैक ऐसा प्लेटफॉर्म है ही नहीं कि आप लोग जैसे इंजीनियरिंग में करके आए हो कि नहीं यार मतलब इंजीनियरिंग करना है तो कर लेंगे, ऐसे अगर सोच के भी सीडैक में आ रहे हो तो मत आओ, क्योंकि क्या होता है सीडैक आपका एक लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटी है आपके लिए आईटी में जाने के लिए। तो इसीलिए ट्राई करो कि जो भी कर रहे हो तो मन से करो, अटेंटिव रहो क्लास में, लैब हो या फिर क्लास हो, तो लैब तो इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं लैब के बारे में बता रहा हूँ। क्लास तो कर लेते हैं बच्चे लेकिन लैब को इग्नोर करने के लिए देखते हैं, तो इसीलिए ये भी मिस्टेक्स आप लोग मत कीजिएगा, ओके। पांचवा मिस्टेक है गाइस कि लुक फॉर एक्स्ट्रा नॉलेज, जो बच्चे अक्सर मिस आउट कर देते हैं, क्योंकि आप लोग जहाँ बैठ रहे हो वहाँ पर आपके कॉम्पिटिटर्स भी जो वहीं से पढ़ रहे हैं, मतलब आप भी वही पढ़ रहे हो, वही वो भी वही पढ़ रहे हैं, तो प्लेसमेंट में डिफ्रेंशिएट कैसे रहेगा कि अगर प्लेसमेंट में आप जाओगे तो वहाँ डिफ्रेंशिएट क्या हो आप उनके लिए कि आप वो तुम्हें हायर करें। तो इसके लिए always look for extra knowledge, आपको कहीं से मिल रहा है या फिर को, कोई प्लेटफॉर्म है या फिर कहीं से मिल रहा है, तो ऐसे ही एक मतलब स्पेसिफिक अगर जॉब चाहिए आपको, मतलब स्पेसिफिकली जॉब के लिए यहाँ पर आए हो तुम लोग, तो इसके लिए आपको आपका रिज्यूम भी स्ट्रॉन्ग करना है। तो इसके लिए मैं एक ऐसा इंडिया का एक लीडिंग प्लेटफॉर्म के बारे में बात कर रहा हूँ, वो है Internshalla Trainings, जहाँ जाके तुम लोग ट्रेनिंग्स ले सकते हो और वहाँ का जो आपके लिए वो फ़ायदेमंद रहेगा क्योंकि रिज्यूम आपका स्ट्रांग हो जाएगा वहाँ पर ओके आप लोग बड़े बड़े एग्जाम्पल देख सकते हो, जैसे थॉमस एडिसन हो साइंस की फील्ड में, या फिर अमिताभ बच्चन हो एक्टिंग के फील्ड में, या फिर विराट कोहली हो स्पोर्ट्स के फील्ड में। गाइस इन सब का एटीट्यूड देख सकते हो। इनका एक ही एटीट्यूड का उनको नेवर गिव अप नहीं करना है उनको, कोई भी फील्ड में जाओ। तो आप लोग की भी बहुत दिक्कतें आएंगी ड्यूरिंग ए कोर्स कि उन हर्डल्स को आपको पास करना है, क्योंकि अच्छे से प्लेस होना है, क्योंकि आपका लाइफ का मैटर है यहाँ पर। तो गाइस इसके लिए प्लेटफॉर्म के बारे में बताना चाहूँगा, Internshalla Trainings करो ज़िद आगे बढ़ने की, आपको ज़िद करना है आगे बढ़ने की, तो इसीलिए आप लोग ये ट्रेनिंग्स देख सकते हो इनके प्लेटफॉर्म पे जाके।
तो गाइस यहाँ मैंने ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लिया, आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ बहुत सारे ट्रेनिंग कोर्सेज वो लोग प्रोवाइड करते हैं, बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। यहाँ देख सकते हो प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग के रिलेटेड यहाँ पर बहुत सारे आप लोग को ट्रेनिंग्स मिल जाएंगे, programming with Python, web development, ethical hacking या फिर Android, Android app development, core Java. तो गाइस ये देख सकते हो, अगर आप लोग जैसे डैक का कोर्स कर रहे हो तो आप लोग कोर जावा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे मतलब इस ट्रेनिंग में चले जाओगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी एनरोल कर चुका है, 4.3 स्टार है। तो ट्रेनिंग के कुछ हाईलाइट्स देख लेते हैं गाइस। एक तो लर्न फ्रॉम होम है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग को प्लेसमेंट असिस्टेंट मिल जाएगा यहाँ पर। ओके, रिज्यूम बिल्डिंग के लिए ट्रेनिंग कर सकते हो। तो बाकी आप लोग देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप लोग को 5 प्रोजेक्ट्स यहाँ पर बिल्ड करने को मिलेगा। तो गाइस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि जितने प्रोजेक्ट बिल्ड करोगे उतना अच्छा आपके लिए है, क्योंकि अगर कुछ थ्योरी सीख रहे हो तो उसके बाद आपको प्रैक्टिकल करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाकी भी आप लोग देख सकते हो ट्रेनिंग्स यहाँ पर, देखिए वेब डेवलपमेंट है या फिर आगे भी देख सकते हो ये एंड्रॉयड डेवलपमेंट का भी आपको मिल जाएगा। जैसे एंड्रॉयड डेवलपमेंट में आप आओगे तो देख सकते हो यहाँ पर भी बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी एनरोल करके रखा है। कुछ हाईलाइट्स है इनके, 135 आपको ट्यूटोरियल्स मिलेंगे, सर्टिफिकेट ऑफ ट्रेनिंग भी मिलेगा, बिगिनर फ्रेंडली रहेगा और डाउट क्लियरिंग सेशन है उनका। तो जब भी आपके कुछ डाउट्स हो रहे हैं उनके फॉर्म पे आप इमीडिएटली पूछ सकते हो। एक्सिस 8 वीक्स का आपको एक्सिस मिलेगा और बाकी जो आप लोग 4 प्रोजेक्ट यहाँ पर बिल्ड कर सकते हो। ओके गाइस, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी देखते हैं और भी बहुत सारे यहाँ पर है, digital marketing, advance Excel, financing या फिर ऑटो कैड वगैरह करना चाहते हो तो डेटा साइंस, मशीन लर्निंग करना चाहते हो, एआई के बंदों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपको भी वो एटीट्यूड मेंटेन कर रहे, करना पड़ेगा और Internshalla Trainings के साथ करो जिद आगे बढ़ने की। ओके गाइस, तो आगे बढ़ते हैं।
तो गाइस यही कुछ ट्रेनिंग से आप लोग यहाँ से अपस्किल हो सकते हो खुद के लिए। और अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप वेबसाइट देख सकते हो या फिर कहीं से पढ़ सकते हो। होपफुली अगर कोई टेक्नोलॉजी पढ़ रहे हो तो उसका डॉक्यूमेंटेशन पढ़ लो, अगर नहीं समझता है तो स्टैक ओवरफ्लो पढ़ लो, वहाँ से आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इसीलिए एक्स्ट्रा नॉलेज आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा आपको डिफ्रेंशिएट होने में ड्यूरिंग प्लेसमेंट। ओके गाइस, अभी बात करते हैं सिक्स्थ मिस्टेक के बारे में। तो गाइस ये मिस्टेक है कि आपको टाइम मैनेजमेंट अच्छे से करना है, आपको एक डिसिप्लिन मैनर में चलना है पूरे ड्यूरिंग कोर्स छः महीने। आप लोग भूल जाइए, शादियां हैं या फिर किसी का बर्थडे फंक्शन है या फिर आपसे गर्लफ्रेंड को मिलना है, बॉयफ्रेंड को मिलना है, ये सब चीज़ें थोड़ा सा साइड में रखिए क्योंकि यहाँ पर अभी लाइफ का मैटर है आपका। तो इसीलिए वो ट्राई करिए कि ये सब चीज़ें भूल जाओ और टाइम को अच्छे से मैनेज करो, डिसिप्लिन रहो ड्यूरिंग पूरा कोर्स। हो सके तो मेडिटेशन करो, दस मिनट पंद्रह मिनट एक्सरसाइज करो हाफ एन आवर सुबह सुबह, तो हो सकता है उसके उसके हिसाब से आपका थोड़ा सा रिफ्रेशमेंट बना रहे। क्योंकि जब तक ये बंदे नहीं करते, मतलब वैसे तो मैं बता रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा मैं एक्सरसाइज करता हूँ डेली, तो इसके लिए थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाते हो तुम लोग। तो ट्राई करो कि मेंटेन रहो, टाइम अच्छे से मैनेज करो, सोने का टाइम फिक्स कर दो कि कब उठना है कब सोना है, या फिर सोशल मीडिया अगर स्क्रॉल ज़्यादा करते हो तुम एडिक्टेड हो तो वो उसको भी थोड़ा सा इग्नोर कर दो कि नहीं करना है, क्योंकि अभी अगर अभी नहीं, अभी अगर ये टाइम आपका जाएगा तो हो सकता है आपको वहाँ पर प्लेसमेंट में कम मिल जाए। देखिए गाइस, अगर दस लाख मिलना है आपको तो वो मिलेगा, अगर मेहनत करोगे तो मिल जाएगा। वही दस लाख का चार होने में देर नहीं लगता है अगर तुम मेहनत नहीं करोगे तो। हो सकता है वो जो छः लाख का गैप है वो आपका इस मेहनत पे डिपेंड करे, क्योंकि बाद में वो छः लाख का गैप आपको भर के निकालने में हो सकता है आईटी में एक दो साल लग जाए आपको। तो इसीलिए ट्राई करो, डिसिप्लिन रहो, टाइम अच्छे से मैनेज करो। टाइम मैनेजमेंट टेक्निक्स आप देख सकते हो यूट्यूब पे, बाकी बहुत सारे वीडियोस रहेंगे। अगर कुछ मतलब आ, जो मैं फॉलो करता हूँ पर्सनली, अगर आ, आप लोग लिख सकते हो कि पहले दिन में आप कौन सा कौन सा टाइम कहाँ डेडिकेट कर रहे हो, तो दूसरे दिन चेक कर सकते हो कि अरे यार मतलब ये एक्स्ट्रा टाइम में जो मेरा जा रहा है तो उसको कम करने की कोशिश करो। ओके, तो ये टेक्निक फॉलो कर सकते हो। तो हो जितना हो सके डिसिप्लिन रहो। ओके गाइस, तो सेवेंथ मिस्टेक के बारे में बात करते कि आप लोग को गुड कंपनी मेंटेन करना चाहिए। जो भी आपके फ्रेंड्स है, जो भी ऑनलाइन में भी अभी फ्रेंड, ऑफलाइन में थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता था क्योंकि वहाँ पर you physically meet the people, तो अभी ऑनलाइन में हो सकता है आप मतलब आप कंपनी अच्छा मेंटेन कीजिए। कैसे, मतलब क्या होता है कि बच्चे ऑनलाइन भी चैट करते हैं या फिर वीडियो कॉल करते हैं तो उसमें टाइम चला जाता है। तो होपफुली जो इंपॉर्टेंट बात है उसी पे फोकस कीजिए और जो सीरियसली कर रहा है आपके साथ कोर्स में तो उसके साथ ज़्यादा कंपनी मेंटेन कीजिए। देखिए बिंदास नो बोल दीजिए, अगर आपका कंफर्टेबल का कोई फ्रेंड मिल रहा है तो आप फ्रेंड के लिए तो नहीं आए हो ना यहाँ पर कोर्स में। हाँ, अगर हो सकता है वो आपके बाद में प्रोजेक्ट के बारे में भी आपके साथ बात कर ले कि यार प्रोजेक्ट साथ में करते हैं, अगर वो सीरियस नहीं है, आप चाहते हो कि नहीं यार ये बंदा नहीं चाहिए, हो सकता है जो रूड हो आपसे कम बात करता हो तो उसको भी चूज़ करने का आप, आपके पास मतलब कोई ये नहीं रहेगा, मतलब आ, गम नहीं रहना चाहिए कि यार दोस्त को नहीं चूज़ किया, क्योंकि कंपनी अच्छे से मेंटेन करना आपका वो मतलब अच्छा पॉइंट रहेगा, क्योंकि बाद में अगर हो सकता है कि आगे जाके प्रोजेक्ट में वो कुछ हेल्प ना करे तो इसमें नुकसान आपका भी हो सकता है। इसीलिए ट्राई करो कि मेंटेन करो अच्छे से गुड कंपनी, और जो भी फ्रेंड्स रहेंगे आपके वो डेली पढ़ने चाहिए। लाइक हो सकता है बाद में जैसे पूरा दिन भर आपका एग्जॉस्टेड रहोगे, उसके बाद वन एंड टू आवर में आप आपका जो ग्रुप रहेगा साथ में आके आप लोग पढ़ सकते हो, तो वहाँ डिस्कशन रहेगा, तो उसके बाद आपका फ़ायदा हो सकता है। इसीलिए बोलता हूँ कि मेंटेन अ गुड कंपनी, ये भी मिस्टेक आप लोग इग्नोर कीजिए जितना हो सके ड्यूरिंग कोर्स। ओके, तो चलिए गाइस लास्ट मिस्टेक के बारे में हम बात करते हैं। एट्थ मिस्टेक, आप लोग को असाइनमेंट टाइम पे कंप्लीट करना है और खुद से करना है एंड प्रोजेक्ट भी खुद से करना है। तो ये मिस्टेक भी बहुत बच्चे करते हैं, लाइक यार चलो असाइनमेंट दिया है तो किसी और का ले लो, चेप लो और भे, मतलब भेज दो, हो गया असाइनमेंट। तो गाइस ये गलती मत करना, ये गलती करने से आपका लॉजिकल स्किल डेवलप नहीं होता है। असाइनमेंट करने का मतलब ही यही है कि आपका जो लॉजिकल थिंकिंग है ये बढ़ना चाहिए। वो ज, वो जब आपका कोडिंग राउंड होगा वहाँ पर आपको हेल्प होगी उसकी। तो ट्राई करो कि मेंटेन करो गुड कंपनी, क्या बोलते हैं, सॉरी गुड कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ मैं फिर से। तो मेंटेन करो कि मतलब जो भी असाइनमेंट्स आपको दिए जा रहे हैं तो उसी दिन उसको कंप्लीट कर दो रात को, ओके। जैसे और बाकी भी, बाकी जो भी मैंने मिस्टेक्स बताए प्लीज़ उनको ध्यान से देखिएगा। और अगर वीडियो में कुछ वैल्यूएबल लगा हो तुम्हें तो वीडियो को तुम शेयर कर सकते हो बाकी फ्रेंड्स के साथ भी। और बस आज के लिए बस इतना ही, यही मिस्टेक्स के बारे में कुछ बताना था तुम लोगों को। आ, बाकी आप सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को अगर अच्छा लग रहा है आपको तो, ओके। तो गाइस चलिए आगे मिलते हैं। और बाकी और भी मैं किसी बहुत सारे बच्चों का इंटरव्यू ले रहा हूँ तो वो भी आप लोग देख लीजिएगा, उनके भी क्या एक्सपीरियंसेस है, उनके थ्रू भी आप सीख सकते हो। तो चलिए गाइस आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.